Kapil Sharma विदेश में ऐसी हरकत कर बुरे फंसे, इस मामले में केस हुआ दर्ज। कॉमेडियन Kapil Sharma यूँ को दर्शकों को खूब हंसाते हैं, लेकिन अक्सर ही उनका नाम कई विवादों में भी आ जाता है। अब एक बार फिर से Kapil Sharma बुरे फंसते दिखाई दे रहे हैं। दरअसल विदेश में Kapil Sharma के खिलाफ केस दर्ज कराया गया है। Kapil Sharma इन दिनों अपने कॉमेडी टूर का लुत्फ उठा रहे हैं, जहां उनके साथ उनकी टीम भी मौजूद है। कनाडा टूर के बीच Kapil Sharma पर केस दर्ज हो गया है। एक्टर पर गंभीर आरोप लगे हैं, जिससे उनकी मुश्किलें बढ़ सकती हैं। हर कोई उनकी कॉमिक टाइमिंग का दीवाना है। वहीं कपिल का कंट्रोवर्सी से भी काफी पुराना नाता है, जो कि अब एक बार फिर से जुड़ता दिखाई दे रहा है। कॉन्ट्रैक्ट के उल्लंघन का आरोप। कपिल अपने साथियों के साथ कनाडा में परफॉर्मेंस करने के लिए गए हुए हैं। इस बीच उनके खिलाफ शिकायत दर्ज कराई गई है। यह शिकायत उत्तरी अमेरिका में कॉन्ट्रैक्ट के उल्लंघन को लेकर की गई है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक साई यूएसए आईएनसी ने Kapil Sharma के खिलाफ उनके उत्तरी अमेरिका टूर के दौरान किए गए कॉन्ट्रैक्ट उल्लंघन के लिए मुकदमा दायर किया है। अमेरिका में शो कराने वाले जाने माने प्रमोटर अमित जेटली के अनुसार मामला छह शो का है, जिनके लिए Kapil Sharma को उत्तरी अमेरिका में साइन और भुगतान किया गया था। जेटली ने आरोप लगाया है कि अभिनेता ने उन छह शहरों में से एक में परफॉर्मेंस नहीं किया था। वादा करने के बाद भी नहीं लौटाया पैसा। इतना ही नहीं, कॉमेडियन ने वादा किया कि वो उसका भुगतान किया हुआ पैसा वापस कर देंगे, लेकिन कपिल ने आज तक पैसा वापस नहीं किए हैं। उन्होंने किसी चीज का रिस्पॉन्ड नहीं किया। कोर्ट जाने से पहले हमने उनसे कई बार बात करने की कोशिश की, लेकिन हमें उनकी तरफ से कोई रिस्पॉन्स नहीं मिला। जेटली ने जानकारी दी कि ये मामला अभी भी न्यूयॉर्क कोर्ट में है और अब वो कपिल के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और अपनी राय comment बॉक्स में जरूर बताएं।